नमस्कार, मैं हूँ Deepti Sharma और आप सभी का स्वागत करती हूँ आज इतने खूबसूरत दिन पर NEWS 18 के हमारे खास कार्यक्रम Bhagyam में और Bhagyam के भी हमारे इस सेगमेंट में जहाँ पर आप और हम हर रोज़ टैरट और ऑरेकल के ज़रिए जानते हैं कि आज का हमारा दिन डिवाइन गाइडेंस से हम और भी बेहतरीन कैसे बना सकते हैं और इसके लिए हम एक से लेकर नौ मूलांक तक की रीडिंग करते हैं। कौन सी रीडिंग आपको रेजोनेट करेगी? उदाहरण देती हूँ कि अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 25 तो 2 और 5 को जब आप जोड़ेंगे तो जोड़ आएगा 7, तो 7 होगा आपका मूलांक। और आज की तारीख है 21 नवंबर 2022 और 21 यानी कि मून एंड सन, ठीक है, आज चंद्रमा और सूर्य दोनों की ऊर्जाएँ प्रभावशाली हैं और 21 को जब जोड़ेंगे तो आज की तारीख का जो जोड़ है वो है नंबर तीन। नंबर तीन मतलब कि बृहस्पति यानी कि गुरु जुपिटर का क्या इफेक्ट पड़ने वाला है हमारी आज की, हमारे एक से लेकर नौ मूलांक के जातकों पर, आइए जानते हैं। लेकिन कार्यक्रम में आगे बढ़ने से पहले हर रोज़ की तरह बताना चाहूँगी कि ये एक जनरल prediction है जिसमें आपको हर prediction के साथ ही रेमेडी भी बताई जाती है बहुत ही आसान और सरल शब्दों में। तो अगर आप में से किसी को भी लगता है कि थोड़ी बहुत भी अगर आपकी रीडिंग जो है वो नेगेटिव आई है तो अपने आप को डाउन मत होने दें, बल्कि जो आपको गाइडेंस दी जा रही है जस्ट उसे फॉलो करें और देखिएगा कि आपका दिन कितना बेहतर होगा और आप उसे खुद थोड़ा सा प्रयास करके और भी बेहतरीन बना सकते हैं। हमेशा अपने आप को हाई वाइब्रेशन में रखें और उसके लिए ध्यान करें, जाप करें, योग प्राणायाम करें, प्रकृति के साथ ज़्यादा से ज़्यादा समय व्यतीत करें और परोपकार के कार्य करें, क्योंकि जो लोग दूसरों की सहायता करते हैं परमात्मा ऐसे लोगों की सहायता करते हैं, किसी ना किसी रूप में एज एन एंजल उनके सामने प्रकट हो जाते हैं उनकी हेल्प करने के लिए। तो आइए शुरुआत करते हैं अपने कार्यक्रम की और जानते हैं मूलांक एक के लिए आज का दिन कैसा गुजरने वाला है, यानी कि 21 नवंबर 2022 और ब्रह्मांड की दिव्य ऊर्जा हमें बता रही हैं। क्लैरिटी का कार्ड आया है। आज आपसे कहा जा रहा है कि आज के दिन बहुत आपको विशेष ध्यान देना है। किस बात के ऊपर? चापलूसों से सावधान रहें। ऐसे लोग जो आपको जबरदस्त झूठी पैम्परिंग करते हैं उन लोगों से बच के रहें। लोगों का हिडन एजेंडा जानने का प्रयास करें। इसके अलावा आज आपको भ्रम की स्थिति से भी खुद को बचाना है। भ्रम की स्थिति मतलब कि वास्तविकता तो कुछ और है, लेकिन आपके थॉट प्रोसेस से आपने अपने मन में ही कुछ अलग भाव बना लिए हैं। तो आज के दिन आपको किसी भी प्रकार की भ्रम की स्थिति से खुद को बचाना है, जो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ऐसा नहीं किया तो अपना नुकसान कर बैठेंगे। तो आपको क्या करना है आज के दिन? एक तो कोई इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट पर आपको साइन नहीं करना है।
डिवाइन हमें क्या गाइड कर रहे हैं मूलांक दो के जातकों के लिए आज, यानी कि 21 नवंबर 2022 के लिए। और हमें गाइड किया जा रहा है रीबर्थ का आपका कार्ड है, आपसे कहा जा रहा है आपके अंदर एक बहुत ही पॉजिटिव चेंज आ रहा है। आज आप एक बहुत डिफरेंट फील करने वाले हैं, लाइक अ फीनिक्स। फीनिक्स एक ऐसा पक्षी होता है जो कि जल जाता है और अपनी राख से जो है पुनः उत्पन्न हुआ है। तो आज वही आपका टाइमिंग है, रीबर्थ का टाइम है। आज आपकी लाइफ में कुछ नया होने वाला है, कुछ डिफरेंट होने वाला है और ये एक ऐसा ट्रांसफॉर्मेशन होगा जो कि आपके मोस्ट ऑफ द चीज़ों को, आपके सोचने समझने की चीज़ों को, क्षमता को बदल के रखने वाला है। बहुत ही डिफरेंट होगा। आज आप एक नए अवतार में जो है आप आ सकते हैं, आप जो है अपने आप को कंप्लीटली चेंज कर सकते हैं, आपका मेकओवर हो सकता है। तो जो भी कुछ आज होने वाला है, just accept it by the grace of God. आपको आभार व्यक्त करना है परमात्मा का, ग्रैटिट्यूड में रहना है और उस चेंज को एक्सेप्ट करना है, क्योंकि यकीन माने ये जो चेंज है ये आपके भविष्य के लिए, आपकी बेहतरी के लिए है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक तीन के लिए कैसा गुजरने वाला है हमारा आज का दिन, यानी कि 21 नवंबर 2022। आज की तारीख भी है तीन और मूलांक भी है तीन और डिवाइन हमें गाइड कर रहे हैं। जर्नी का कार्ड है। आपसे कहा जा रहा है कि आज के दिन ना आपने उम्मीद भी नहीं लगाई थी, ऐसी आकस्मिक जगहों से आपको सहायता मिलने वाली है। कहीं ना कहीं जो आपके गुड कर्मा है, जो आपने लोगों के साथ अच्छी चीज़ें की हैं, आप जो दिल से जो आपने लोगों के बारे में अच्छा सोचा है, आज डिवाइन कहीं ना कहीं किसी ना किसी रूप में आपकी सहायता करने वाले हैं। तो माध्यम कोई भी हो सकता है, आप एक एकदम अनएक्सपेक्टेड जो है हेल्प आज आपको मिलने वाली है। और कुछ चैलेंजेस आज आपके समक्ष आ सकते हैं, लेकिन आप बहुत इजीली सब चीज़ों से ओवरकम आज कर जाएंगे। कुल मिला के एनर्जीज बहुत अच्छी हैं। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक चार के लिए आज का दिन कैसा गुजरने वाला है। क्या बता रही हैं ब्रह्मांड की दिव्य ऊर्जाएं, परमात्मा की दिव्य शक्तियां हमें बता रही हैं मूलांक चार के लिए आज, यानी कि 21 नवंबर 2022। और कहा जा रहा है मेटामॉर्फोसिस का कार्ड है, आपसे कहा जा रहा है आज थोड़ा सा शांत रहिए, बदलाव आ रहा है, एक सकारात्मक चेंज आपकी लाइफ में आ रहा है, लेकिन वो कहीं ना कहीं चेंज में अगर आप हड़बड़ाएंगे, बेचैन होंगे, तो आप जो है अपना ही नुकसान कर बैठेंगे। आपको क्या करना है, आज बहुत शांत रहने की ज़रूरत है। सही समय का इंतज़ार करिए। कोई भी नया प्रोजेक्ट आपको आज शुरू नहीं करना है, कोई भी मेन काम को थोड़ा सा टाल दें, आज के दिन आप ना करें। वाहन चलाने में सावधानी बरतें। कहीं ना कहीं आज आपका जो दिन है वो केवल और केवल शांति से, पेशेंस से बिताने का है। आपका दिन शुभ हो।
आइए जानते हैं मूलांक पाँच के लिए कैसा गुजरने वाला है हमारा आज का दिन, क्या बता रही हैं ब्रह्मांड की दिव्य ऊर्जाएं आज मूलांक पाँच के लिए, यानी कि 21 नवंबर 2022। और कहा जा रहा है पार्टनरशिप का कार्ड है, आपसे कहा जा रहा है कि मूलांक पाँच के जातक जो कहीं ना कहीं पार्टनरशिप में काम कर रहे हैं, आज आपके लिए बहुत ही अच्छा समय है। आज आप लोगों की पार्टनरशिप जो है वो बहुत अच्छे स्तर पे जाने वाली है और साथ ही साथ आपको आज मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। अगर किसी प्रकार के आपके काम रुके हुए थे तो आपकी हेल्प होने वाली है, आपको सहायता मिलने वाली है। आपके साथ आज बहुत सारे ऐसे लोग आपके समक्ष आपके पास आएंगे आपकी हेल्प करने के लिए, जिनकी कि आपने कल्पना भी नहीं करी थी। तो कहीं ना कहीं ओवरऑल कुल मिला के आज का दिन बहुत अच्छा है। छोटे-छोटे हर्डल्स हैं लेकिन आपको सहायता मिलेगी तो ओवरकम कर जाएंगे। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक छः के लिए कैसा गुजरेगा हमारा आज का दिन, यानी कि 21 नवंबर 2022। मूलांक छः के लिए हमें गाइड किया जा रहा है एलिगेंस। आपसे कहा जा रहा है कि जिस प्रकार से मैं इस कार्ड को जो है थोड़ा सा लवरशिप का कार्ड भी कहना चाहूँगी, प्रेम प्रसंग का कार्ड कहना चाहूँगी कि जिस प्रकार से जो स्वान है वो पानी में ग्लाइड करते हैं, बड़े ही प्यार से जो है प्रेम के साथ तैरते हैं, स्मूथली अपनी चीज़ों को कंप्लीट करते हैं, वैसे ही आज का दिन आपका बहुत स्मूथ रहने वाला है, प्रेम और कंपैशन से गुजरने वाला है। आज आपका पूरा फोकस अपने पार्टनर पर होगा, आपकी फैमिली पर होगा। कहीं ना कहीं आज आप अपने पार्टनर के साथ एक बहुत अच्छा टाइम स्पेंड कर सकते हैं। आप लोग जो है कहीं बाहर जो है पार्टी के लिए जा सकते हैं, डिनर के लिए डेट, मतलब एक डेट पर आप जा सकते हैं। कुल मिला के आप फैमिली, फ्रेंड्स और अपने पार्टनर के साथ एक बहुत अच्छा समय बिताने वाले हैं। कंप्लीटली रोमांटिक कार्ड है, तो दिन आपका आज बहुत स्मूथ है। आपका दिन शुभ हो। आइए जानते हैं मूलांक सात के लिए कैसा गुजरेगा हमारा आज का दिन, यानी कि 21 नवंबर 2022। मूलांक सात के लिए डिवाइन एनर्जीज हमें गाइड कर रही हैं। एक्शन का कार्ड है। आपसे कहा जा रहा है कि आज के दिन आपको झिझक बिल्कुल भी नहीं करनी है, हिचकिचाना नहीं है, क्योंकि आज वो दिन है जब आज आप अपने आप को प्रूव कर सकते हैं, साबित कर सकते हैं, आप अपनी क्रिएटिविटी को लोगों के सामने ला सकते हैं। आज के दिन लोग आपको सराहेंगे, आपके काम को आपको लोगों के सामने प्रेजेंट करने का मौका मिलने वाला है। आज आपको वो स्टेज प्राप्त होने वाला है जिसका आप कई दिन से इंतजार कर रहे थे। आपने जो प्लानिंग की थी आज आप उसको चरितार्थ कर सकते हैं। आज का दिन एक्शन लेने का है, तो आज अब आपको बिल्कुल भी आलस्य नहीं करना है और आज अपने दिन को बहुत अच्छे से उसका सदुपयोग करना है। आइए जानते हैं मूलांक आठ के लिए कैसा गुजरेगा हमारा आज का दिन। हमें डिवाइन क्या गाइड कर रहे हैं आज, यानी कि 21 नवंबर 2022 मूलांक आठ के लिए और हमें कहा जा रहा है जर्नी का कार्ड है। आज के दिन आपका यात्रा का योग बना हुआ है, यात्रा से आपको लाभ हो सकता है। साथ ही साथ ये जो यात्रा है ये धार्मिक यात्रा होती हुई भी दिखाई दे रही है। और हमसे कहा जा रहा है कि अगर हम आपकी लाइफ की जर्नी की बात करें तो कहीं ना कहीं आपने बहुत अच्छी ग्रोथ हमेशा अपनी लाइफ में ली है। तो आपसे कहा जा रहा है जस्ट बी इन ग्रैटिट्यूड, आज आपको धन्यवाद के भाव में रहना है और इस यात्रा से लाभ उठाना है। आइए जानते हैं मूलांक नौ के लिए कैसा गुजरेगा हमारा आज का दिन। क्या बता रही हैं ब्रह्मांड की दिव्य ऊर्जाएं आज यानी कि 21 नवंबर 2022 के लिए। और मूलांक नौ के लिए हमें गाइड किया जा रहा है मैनिफेस्टेशन का कार्ड है। आपसे कहा जा रहा है जो भी आपके ड्रीम्स हैं जिन्हें आप अचीव करना चाहते हैं, जो चीज़ें आप हासिल करना चाहते हैं, आपके पास उतना पोटेंशियल है कि आप उसे हासिल कर सकते हैं। अब आप पूरी तरह से तैयार हैं अपनी लाइफ में सक्सेस को प्राप्त करने के लिए। आज का दिन बहुत अच्छा है। आपको करना क्या है, खुद पर यकीन करना है। आज की एनर्जीज बहुत अच्छी हैं, खुद पर यकीन करें और जो चीज़ें आप अपने जीवन में हासिल करना चाहते हैं आज उसे प्राप्त करने का सुअवसर आपको प्राप्त हो रहा है। ऐसे मौके को जाने ना दें। आपका दिन शुभ हो। दोस्तों, ये थी रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांक तक की। हम परमात्मा से हमेशा प्रार्थना करेंगे आप हमेशा खुश रहें, स्वस्थ रहें, आप सभी का मंगल हो। अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो यहाँ दिए नंबर पर आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। मिलूंगी आपसे हमारे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए आप सभी के भीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम।